Hello, good morning to all of you. आप सभी कैसे हैं? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। जेसी chemistry classes में आज आपका फिर से स्वागत है। स्टूडेंट, कल हमने क्या देखा था? nomenclature ऑफ coordination कंपाउंड के ऊपर स्टडी किया था। हमने देखा था कि किसी भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड को nomenclature करने का क्या रोल है, कैसे हम उनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसी तरह आज हम कुछ ऐसे कॉम्प्लिकेटेड कोऑर्डिनेशन कंपाउंड को nomenclature जानने की कोशिश करेंगे, उसका कुछ रूल भी जानेंगे, जैसे कुछ ambident ligand हो गया, कुछ जियोमेट्रिकल कोऑर्डिनेशन कंपाउंड हो गया, इन सभी कंपाउंड का कैसे nomenclature किया जाता है। तो ये क्लास बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि इससे कंपटीशन एग्जाम में लगभग क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे, ठीक है। तो आज हम nomenclature ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का लेक्चर नंबर टू स्टार्ट करते हैं और आज हम इस पूरे चैप्टर को एंड करेंगे। और इसके बाद कोऑर्डिनेशन कंपाउंड को nomenclature से रिलेटेड आप हर क्वेश्चन को, हर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का नाम आप आसानी से उनको पहचान सकते हैं और उसका नाम भी सही तरीके से आप बता पाएंगे। तो चलिए आज का हम क्लास अपने स्टार्ट करते हैं। क्या बोला, आज हम कुछ एम्बिडेंटेड कंपाउंड का nomenclature सीखेंगे। अगर कोई कंपाउंड आइस, अपने आइसोटोप फॉर्म में हो तो उसका नाम कैसे लिखा जाता है। उसी तरह अगर किसी भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड को उसके जियोमेट्रिकल आइसोमर फॉर्म में दिया हो तो उस कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का नाम कैसे लिखेंगे। इसी तरह कुछ ऑप्टिकल आइसोमर कंपाउंड होंगे, ठीक है, उसका नाम भी लिखने को सीखेंगे। उसी तरह अगर कोई लिगेंड ब्रिजिंग फॉर्म में किसी मेटल के साथ क्या हो, अटैच हो, ठीक है, मतलब क्या हो, एक ही लिगेंड अगर दो तीन मेटल के साथ अटैच हो, अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा, तो इस तरह के जो कॉम्प्लिकेटेड कंपाउंड होंगे उनका nomenclature कैसे करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं ambident ligand. तो सबको पता है कि ambident ligand क्या होता है। ambident ligand क्या हो, जिसके डोनर साइड क्या हो, दो हो, लेकिन अगर सेम टाइम में एक ही डोनर साइड से इलेक्ट्रॉन डोनेट करे उसे क्या बोला जाता है, ambident ligand. जैसे इसके बहुत सारे एग्जाम्पल है, जैसे एन ओ टू हो गया, ओ एन ओ हो गया, ठीक है। ये क्या है, नाइट्रो, इसको क्या बोल देते हैं हम लोग, नाइट्राइटो, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, नाइट्राइटो। तो दोनों तो क्या है, सेम है, लेकिन क्या है, कभी ये नाइट्रोजन से इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो कभी क्या करेगा, ये ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। तो ये क्या है, एक तरह का ambident ligand है। जैसे हम इसका एक एग्जांपल देख लेते हैं और उसका nomenclature कैसे करेंगे देखेंगे। जैसे मान लिया जाए हम एक एग्जांपल लें, सी ओ N H three five O N O S O four, ठीक है। ये हम एक कंपाउंड ले लिए। अब देखते हैं इसका नाम कैसे लिखेंगे। तो देखो सबसे पहले क्या होगा, एमीन को लिख लेते हैं, ठीक है। क्या होगा इसका नाम, nomenclature क्या हो जाएगा, पेंटा एमीन, ठीक है, पेंटा एमीन। उसके बाद ये, ठीक है, क्या हो जाएगा, ओ एन ओ क्या बोलते हैं, नाइट्राइटो, ठीक है। तो नाइट्राइटो, तो इसको एक कप्पा से भी डिनोट करते हैं अगर चाहे तो दिखाने के लिए, जो ambident कप्पा क्या है, ओ नाइट्राइटो, ठीक है, कप्पा ओ नाइट्राइटो हो गया। अब देखो इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालो, ये सल्फेट में एक में कितना होता है, टू माइनस, मतलब एक किस फॉर्म में है, टू प्लस फॉर्म में है, और नाइट्रो में क्या होता है, सिंगल माइनस, तो टू और वन कितना हो गया, थ्री, तो क्या हो जाएगा कोबाल्ट कितना है, थ्री सल्फेट, ठीक है। इसका नाम क्या होगा, पेंटा एमीन के ओ नाइट्राइटो। ओ नाइट्राइटो क्यों लिखे हैं, क्योंकि ये किस किसके थ्रू मेटल को इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, ऑक्सीजन के थ्रू, इसलिए ऑक्सीजन को दिखाने के लिए, ठीक है। कोबाल्ट थर्ड सल्फेट हो गया, क्लियर है। अगर मान लो अगर ये यहीं रहता, सेम रहता, केवल ओ एन ओ की जगह क्या होता, नाइट्रो, तो क्या लिखते हैं, यहाँ तक तो पूरा सेम होता, बस कहाँ चेंज होता, कहाँ चेंज होता, यहाँ चेंज होता, ठीक है। यहाँ, यहाँ की जगह हम लोग क्या लिखते हैं, के एन नाइट्राइटो है, और वहाँ क्या हो जाता, नाइट्रो, ठीक है। बाकी पूरा nomenclature क्या आता, सेम आता। तो ये क्लियर है। ऑक्सीडेशन नंबर देखो ये बहुत ईजी है, टू माइनस होता है मतलब ये किसको बैलेंस किया है, पॉजिटिव को बैलेंस किया है, टू प्लस है, और ये इसका सिंगल माइनस होता है। तो ये अच्छा, ये एक चीज़ भी याद रखी गई, कई लोगों का कन्फ्यूजन होता है, आप डायरेक्ट कैसे निकाल सकते हो। अगर इधर माइनस है और इधर प्लस है, प्लस माइनस क्या होगा, तो क्या होगा, वो जुड़ेगा, ठीक है। टू और प्लस वन क्या होगा, थ्री, ठीक है। लेकिन मान लो अगर यहाँ ब्रैकेट के अंदर कोई नेगेटिव है और इधर भी नेगेटिव हो, तो क्या होता है, दोनों माइनस होता है, एड होता है, और ये क्या होगा, माइनस होगा, ठीक है, घटेगा। मतलब मतलब यहाँ प्लस माइनस था तो क्या होगा, जुड़ गया। अगर मान लो यहाँ टू माइनस रहता तो ये क्या होता, घट के कितना आता, ऑक्सीडेशन नंबर एक, ठीक है। तो ये वो एक, एक, एक ट्रिक है कि आप जल्दी से फॉर्मूला से निकाल ही सकते हो, एक्स वाला जो मैं बताया था लास्ट लेक्चर में, लेकिन आप डायरेक्ट तुरंत निकालना चाहोगे, जैसे कंपटीशन एग्जाम में हमको क्या करना है, टाइम बचाना, टाइम कंज्यूम करना रहता है, तो हम टाइम बचाना रहेगा तो क्या करेंगे, जल्दी से जल्दी करेंगे तो क्या करेंगे, तुरंत निकालने के लिए अगर इधर माइनस और माइनस रहेगा तो दोनों को ऐड करेंगे, और इधर प्लस माइनस रहेगा तो दोनों को क्या कर देंगे हम लोग, जोड़ देंगे, और माइनस माइनस रहेगा तो उसको क्या कर देंगे, घटा देंगे, ठीक है। तो ये हो गया। तो ये क्या है, किसका देखें हम लोग, ambident ligand का, ठीक है। तो ambident ligand का इसी तरह नाम लिखा जाता है। अब देखो आइसोटोप कंपाउंड, ठीक है। तो isotope compound का nomenclature कैसे किया जाता है, तो सबसे पहले आप सभी को पता है कि आइसोटोप क्या होता है, क्या है, क्या होता है, जिनका एटॉमिक नंबर सेम हो बट एटॉमिक मास डिफरेंट हो, ऐसे कंपाउंड क्या कहलाते हैं, आइसोटोप। जैसे बहुत सारे एग्जाम्पल है, जैसे स्पेशली तो हम किसका जानते हैं, हाइड्रोजन का, ये क्या है, प्रोटियम है, क्या है, ड्यूटेरियम, और ये क्या है, ट्राइटियम। तीनों का एटॉमिक नंबर क्या है, सेम, लेकिन मास क्या है, डिफरेंट, वन टू थ्री डिफरेंट, तो क्या है ये आइसोटोप। उसी तरह हम जानते हैं कार्बन के, कार्बन ट्वेल्व, कार्बन थर्टीन, कार्बन फोर्टीन, इसी तरह हम क्लोरीन के भी जानते हैं, ऑक्सीजन के भी जानते हैं। आइसोटोप, आइसोबार, आइसोबार क्या होता है, जस्ट अपोजिट, जिसमें एटॉमिक मास सेम होते हैं, एटॉमिक नंबर क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं। तो अगर कोई कॉम्प्लिकेटेड, अगर कोई कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में वो अपने आइसोटोप फॉर्म में हो, ठीक है, तो उसका nomenclature कैसे किया जाता है, तो देखो इसका भी एक एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग देखते हैं कि जब आइसोटोप फॉर्म में हो तो उसका nomenclature कैसे किया जाता है। जैसे L I aluminium H four, ठीक है। उसी तरह और एक एग्जांपल लेते हैं, L I aluminium D four deuterium, L I A L T four, ये सभी क्या है, हाइड्रोजन का आइसोटोप, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। तो अब इसका नाम कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले किसको लिखेंगे, ये काउंटर आयन। काउंटर आयन क्या है, एल्यूमिनियम, नहीं एल्यूमिनियम होता है लिथियम। इसको क्या लिखेंगे, कितने हाइड्रोजन हैं, चार, ठीक है, कितने हाइड्रोजन हैं, चार, तो उसको क्या बोलेंगे, टेट्राहाइड्राइडो, क्या बोलेंगे, टेट्राहाइड्राइडो, ठीक है, टेट्राहाइड्राइडो, एल्यूमिनियम टेट्राहाइड्राइडो। अब एल्यूमिनियम से काउंटर आयन इधर है तो एट जुड़ता है तो क्या हो जाएगा, एल्यूमिनेट, ठीक है, एल्यूमिनेट। ये एक, एक लिथियम प्लस है, इधर जाके क्या हो जाता है, एक माइनस, तो चार प्लस और माइनस, ठीक है, क्या हो जाएगा, कितना आ जाएगा, थर्ड, एल्यूमिनियम क्या हो जाएगा, थर्ड, लिथियम एल्यूमिनियम टेट्राहाइड्रो, ठीक है, क्या हो जाएगा, थर्ड। उसी तरह अब इसके लिए लिखेंगे तो अब इसका आइसोटोप आ गया है, तो इसको अलग लिखाने के लिए क्या लिखेंगे हम लोग, ड्यूटेरियम को क्या लिख सकते हैं हम लोग, one H two, one H two ऐसे क्वेश्चन लिख देंगे। उसके बाद टेट्रा हाइड्राइडो, इधर का पूरा क्या होगा, सेम एल्यूमिनेट थर्ड, ठीक है। उसी तरह थर्ड वाले का नाम क्या हो जाएगा, लिथियम, ये क्या हो जाएगा, ट्राइटियम वन एच थ्री है, तो इधर का क्या होगा, पूरा सेम। तो क्लियर है, जब कोई आइसोटोप फॉर्म में होगा तो हम उसको इस फॉर्म में दिखा देंगे कि वो किस फॉर्म में है, और उधर का पूरा nomenclature क्या होगा, सेम होगा। इससे हमको ये डिफरेंस पता चल जा रहा है कि ये ड्यूटेरियम है और ये क्या है, ट्राइटियम। तो अगर कोई कोऑर्डिनेशन कंपाउंड अगर उसके आइसोटोप फॉर्म में हो, ठीक है, तो उसका nomenclature ऐसे किया जाता है। क्लियर है। अब क्या करते हैं हम लोग, ये तो हो गया इसका आइसोटोप फॉर्म। अब हम लोग करते हैं इसका ज्योमेट्रिकल आइसोमर कंपाउंड। कोई भी ज्योमेट्रिकल आइसोमर कंपाउंड का nomenclature कैसे किया जाता है, तो ज्योमेट्रिकल आइसोमर बताओ क्या होता है, क्या होता है, ठीक है, जिसका जियोमेट्रिकल अरेंजमेंट क्या होता है, डिफरेंट होता है, ठीक है। क्या होता है जिसका जियोमेट्रिकल, जैसे क्या होता है, कोई अपने सीस फॉर्म में प्रेजेंट रहता है तो कोई अपने ट्रांस फॉर्म में, उसका जियोमेट्रिकल अरेंजमेंट क्या है, अलग है, तो उसको क्या बोला जाता है, ज्योमेट्रिकल आइसोमर, ठीक है। जैसे हम जनरली इसमें सीस ट्रांस वाले कंपाउंड का स्टडी करते हैं, तो देखो अगर कोई कंपाउंड ज्योमेट्रिकल फॉर्म में हो तो उसका nomenclature कैसे करते हैं, जैसे P T N H three two C L two, अगर ये कोई कंपाउंड है, ठीक है, ये अगर ये कोई कंपाउंड है तो इसका nomenclature कैसे करेंगे, तो देखो ये तो सीधी सी है, क्या होगा, डाइक्लोरो, ये di amine dichloro platinum second ion हो जाएगा इसका सिंपल सा। लेकिन अगर ये अपने ज्योमेट्रिकल फॉर्म में रहता, जैसे ये, ठीक है, अब ये क्या है, इसका जियोमेट्रिकल फॉर्म में है। ठीक है, क्या है ये अपना जियोमेट्रिकल फॉर्म में है, तब इसका नाम कैसे लिखेंगे। आप देखो ये दोनों कैसे पहचानते हैं हम लोग कि कोई सीस है और कोई ट्रांस है उसको, ये दोनों क्लोरीन क्या है सेम साइड, तो ये क्या है सीस पोजीशन। देखिए ये भी दोनों एमीन सेम साइड है तो क्या है सीस पोजीशन में है, तो इसका क्या नाम लिखेंगे हम लोग, क्या लिखेंगे सीस कितने हैं डाई एमीन, क्या होगा डाइक्लोरो, क्या हो जाएगा प्लेटिनम सेकेंड आयन। ठीक है, इसका क्या नाम होगा cis diamine dichloro platinum second ion. इसको तुम लोग को पता है इसको क्या बोला जाता है, इस कंपाउंड को सिस प्लेटिन भी बोला जाता है। अगर तुम ट्रांस इफेक्ट पढ़े हो तो इसको क्या बोला जाता है, सिस प्लेटिन भी बोला जाता है इस कंपाउंड को। और सिस प्लेटिन क्या होता है, एक तरह का एंटी कैंसर एजेंट। ठीक है, ये क्या होता है, एक तरह का कंपटीशन एग्जाम पूछा जाता है, एंटी कैंसर एजेंट की तरह वर्क करता है। ठीक है, मतलब अगर कोई कैंसर पेशेंट है, ठीक है, तो उसके ट्रीटमेंट के लिए ये जो सिस प्लेटिन कंपाउंड है उसका क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। ठीक है, अब यही कंपाउंड, ठीक है, अब यही कंपाउंड क्या रहता है, इस तरह से रहता है। यहाँ एक आइमीन आ गया, ये और ये, मतलब क्या होगा, अब इसका अरेंजमेंट चेंज हो गया। पहले ये दोनों इधर थे, अब दोनों जस्ट अपोजिट आ गए, वन दोनों एक, एक दूसरे के ट्रांस पोजीशन में आ गए, मतलब एक दूसरे के 180 डिग्री एंगल पे आ गए। तो अब इसका नाम क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो क्या करना है, कुछ नहीं करना है, ये सीज की जगह केवल तुमको क्या लिखते जाना है, ट्रांस, बाकी पूरा नाम क्या होगा, सेम होगा। ठीक है, ट्रांस हो गया, इसको क्या बोलेंगे, ट्रांस प्लेटिन। ठीक है, तो ये है किसी भी जियोमेट्रिकल आइसोटोप, जियोमेट्रिकल वाले कंपाउंड का हम nomenclature कैसे करेंगे। तो क्लियर है, अगर जियोमेट्रिकल फॉर्म में तो तुमको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, केवल सिस और ट्रांस केवल नाम क्या करते जाना है, ऐड करते जाना है, और उसी तरह उसका नाम क्या करते जाना है, लिखते जाना है। अब अगला, अगला देखते हैं ऑप्टिकल। ठीक है, ऑप्टिकल आइसोमर कंपाउंड। ऑप्टिकल क्या होता है, पढ़े होगे stereochemistry में। ऑप्टिकल मतलब क्या होता है, उसके मिरर इमेज के अकॉर्डिंग कुछ कंपाउंड क्या होता है उसका डी फॉर्म बनाता है, कुछ उसका क्या बनाता है एल फॉर्म। किसी को हम लोग क्या बोलते हैं डेक्स्ट्रो रोटेटरी, और किसी को क्या बोलते हैं हम लोग लेवो रोटेटरी। ठीक है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी और लेवो रोटेटरी। तो ऐसे कंपाउंड का नाम कैसे लिखेंगे, जैसे एक एग्जांपल देखता हूँ मैं, जैसे इसका डी फॉर्म हो गया इसका के थ्री। ठीक है, के थ्री मतलब क्या होगा, पोटेशियम C O oxalate O X, ठीक है, या इसी का एल फॉर्म भी देख लेते हैं हम लोग, मतलब ये इसका डी फॉर्म है डेक्स्ट्रो और ये लेवोरोटेटरी वाला फॉर्म है। तो इसका नाम कैसे लिखेंगे, सबसे पहले इसका देखते हैं, ठीक है। तो काउंटर आयन कौन है, काउंटर आयन कौन है, पोटेशियम, ठीक है। आ, क्या है काउंटर आयन, क्या है पोटेशियम। तो क्या होगा, सबसे पहले काउंटर आयन को लिखेंगे पोटेशियम, ठीक है। उसके बाद कौन सा फॉर्म है, डी, ये क्या है ऑक्सलेट, तो इसको क्या लिखेंगे ऑक्सलेटो, क्या हो गया डी ऑक्सलेटो, ठीक है। अब काउंटर आयन इधर है, क्या होगा कोबाल्टेट, एट जुड़ेगा कोबाल्टेट। अब बताओ ऑक्सीडेशन नंबर कितना आएगा, एक पोटेशियम में कितना प्लस होता है, सिंगल प्लस, थ्री प्लस है, मतलब इधर क्या होगा थ्री माइनस, ठीक है। और एक ऑक्सलेट, ऑक्सलेट कैसे होता है इस टाइप से, एक ऑक्सलेट में कितना माइनस होता है टू माइनस, लेकिन यहाँ कितना है तीन, तो तीन कितना होगा छः माइनस है। अब ये माइनस माइनस दोनों क्या घटेगा, तो छः से तीन घटेगा कितना आएगा तीन, ऑक्सलेट, ऑक्सलेट थर्ड आयन, ठीक है। ये इसका नाम हो गया potassium D oxalato cobalt third ion, ठीक है, समझ आ गया। अब इसका अगर हम लोग नाम लिखेंगे, ये तो, ये तो इसका नाम था, ठीक है, ये तो इसका नाम था। अगर अब हम इसका लिखेंगे एल वाले का, तो कुछ नहीं करना है, पूरा पूरा यहाँ तक सेम होगा, बस डी की जगह तुमको क्या कर देना है एल कर देना है, और इधर पूरा का पूरा सेम होगा, potassium L oxalato cobaltate third ion. बस कुछ नहीं करना है, केवल क्या करना है तुमको नाम में डी और एल वर्ड केवल क्या करना है ये ऐड करना है या यूज करते जाना है। तो ये था जो ऑप्टिकल आइसोमर वाले कंपाउंड। अब नेम ऑफ ब्रिजिंग कॉम्प्लेक्स, ठीक है, नेम ऑफ ब्रिजिंग कॉम्प्लेक्स, इस कंपाउंड का nomenclature कैसे किया जाता है, नेम ऑफ हो, ठीक है, तो उसका नाम कैसे लिखा जाता है। जैसे ये लिगेंड मतलब क्या होगा, एक ही लिगेंड कितने मेटल से जुड़े हो, दो, मतलब दो मेटल को भी अपने एक से ज़्यादा मेटल को अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ क्या होगा, एक लिगेंड दो मेटल को इलेक्ट्रॉन डोनेट कर, ये तो ब्रिज बना रहा है, तीन मेटल के लिए ब्रिज बना रहा है, तीन मेटल को अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, तो दो मेटल को क्या लिखते हैं म्यू, इसको क्या लिख देंगे हम लोग म्यू थ्री, ठीक है, तीन मेटल को अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है। तो अगर कोई लिगेंड इस तरह से अपने ब्रिजिंग फॉर्म में हो,
कंपाउंड हो गया, कोई ब्रिजिंग वाला कंपाउंड है, जैसे इसमें ओ OH और जो ये एमाइड, एमाइड, ठीक है। दोनों क्या है, bridging ligand काम कर रहे हैं। देखो ये एमाइड इधर इस कोबाल्ट से भी जुड़ा है, इस कोबाल्ट से भी जुड़ा है, ये हाइड्रोक्साइड ये भी कोबाल्ट से जुड़ा है, ये दोनों मेटल से जुड़ा है, ठीक है, ये मेटल से, तो ये क्या होगा, दोनों bridging ligand का काम करें। अब ये bridging ligand हो तो इसका nomenclature कैसे करेंगे, तो देखो क्या होगा, सबसे पहले क्या होगा, म्यू एमाइड और हाइड्रोक्साइड, कौन पहले ए अल्फाबेटिकल, म्यू एमाइडो, क्या होगा ये म्यू हाइड्रोक्सो, ठीक है। अब देखो कितने कोबाल्ट है, दो, तो क्या होगा डाई, डाई कोबाल्ट, ठीक है, क्या लिखेंगे हम लोग, डाई कोबाल्ट। अब देखो ऑक्सीडेशन नंबर निकालो, इसका क्या होगा सिंगल माइनस, इसका क्या होगा सिंगल माइनस नाइट्रेट सिंगल, तो कितना आ जाएगा फोर, एक में एक का एक सिंगल माइनस तो कितना हो जाएगा फोर प्लस, तो चार पाँच और एक छः, कितना आ रहा है ऑक्सीडेशन छः, लेकिन ये छः किसका आ रहा है, दो मेटल के लिए, दोनों मेटल के लिए, ठीक है। अगर एक मेटल का निकालेंगे तो कितना आएगा तीन छः, यहाँ स-, यहाँ ध्यान रखना यह छः किसके लिए आ रहा है, दोनों मेटल के लिए साथ में निकाल रहे हैं, ठीक है। अगर एक मेटल का निकालोगे तो कितना आएगा तीन, दो, एक मेटल का कितना आएगा ऑक्सीडेशन में तीन, डाई कोबाल्ट थर्ड क्या आएगा नाइट्रेट, नाइट्रेट, ठीक है। तो ये क्या है, किसी भी bridging ligand coordination type compound का nomenclature है, ठीक है। तो इसका देखो mu amido mu hydroxo dicobalt third nitrate है, ठीक है। ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है और थोड़ा सा ऑक्सीडेशन नंबर निकालते समय ध्यान रखिएगा कि ये जब निकाल रहे हैं हम तो दोनों मेटल के लिए साथ में निकाल रहे हैं, तो एक मेटल का अलग से निकाल करके nomenclature में लिखना है आपको, ठीक है। तो आज हमने देख लिया कोई भी जो ambident ligand है उसका nomenclature कैसे करते हैं, ठीक है। ambident ligand में क्या करना है, केवल उसको, उसको सामने लिख के बताना है कि किससे किससे इलेक्ट्रॉन डोनेट किया है। आइसोटोप का भी देख लिया हम लोग, कैसे आइसोटोप वाले का लिखते हैं, ज्योमेट्रिकल वाला देख लिया हम लोग, कैसे सिस ट्रांस लिखा जाता है, ऑप्टिकल कैसे डी फॉर्म एल फॉर्म का bridging ligand वाले कॉम्प्लेक्स का हम लोग nomenclature देख लिए, ठीक है। तो समझ में आ गया, ठीक है। अब आप कोऑर्डिनेशन से रिलेटेड किसी भी कंपाउंड का क्या कर सकते हैं, nomenclature आप आसानी से कर सकते हैं, चाहे किसी भी कंपटीशन एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाए या फिर आपके सिलेबस में एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, कुछ क्वेश्चन दे देता हूँ, ठीक है, कुछ क्वेश्चन दे देता हूँ, उसका नाम आप लिख के सीखेंगे।
तो ये क्या है, ये कुछ क्वेश्चन है, ये हो गया पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो इन क्वेश्चन का आप आंसर निकालने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। जितना भी चाहे पहला बन जाए, दूसरा बन जाए, तीसरा बन जाए, चौथा बन जाए, उसका आंसर निकाल के आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है।